हरियाना राज्य सरकार ने टेरा सच्चा सौधा के परमुख गुरमीत राम रहीम को एक बार फिर फरलो दे दी है राम रहीम 21 दिन के लिए जेल से बाहर रह सकते हैं यहां बता दें मंगलवार सुभा 6 बजकर 46 मिनट पर हनिप्रीत सुनारिया जेल से राम रहीम को लेकर यूपी के बरनावा आश्रम के लिए रवाना हुई है जानकारी के नुसार एक गाड़ी में हनिप्रीत के अलावा ड्राइवर राजा और सीपी अरोडा जबकि दूसरी गाड़ी में ड्राइवर प्रीतम एडवोकेट हर्श अरोडा और डॉक्टर पी आर नैन थे पुलिस दौरा सुरक्षा के पहरे में राम रहीम को जेल से यूपी ले जाया गया बता दें गुर्मीत राम रहीम को साथवी दुषकर्म मामले में वर्श 2017 में सजा सुनाई गई थी उसके बाद उसे चातरपती और रणजीत हत्या कांड में भी सजा हो चुकी है तब ही से ने एक याचिका पर फैसला दिया था कि राम रहीम को पैरोल या फिर फरलो हाई कोट के अनुमती के बगएर नहीं दी जा सकती इसके बाद राम रहीम की तरफ से हाई कोट में अरजी दायर कर पैरोल या फरलो पर रोक हटाने की मांगी और नयायले ने पैसला दिया कि प्र भारदेश 15 अगस्त को 78 वा स्वतंतरता दिवस मनाने जा रहा है इस दोरान समूचे देश में खंड स्तर से लेकर जिला स्तर और राज्य स्तर तक कारेक्रमों का आयोजन किया जाता है वह दिल्ली के लाल किले पर भव्य कारेक्रम का आयोजन किया जाता है स्वतंतरता दिवस के मौके पर लाल किले पर भजा रोहन के लिए विशेश मंच तयार किया जा रहा है इस मंच से प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी देश को संबोधित करेंगे और राश्ट्रेद बज़ फहराएंगे सुतंतरदा दिवस के मद्दे नजर लाल किले की सुरक्षा विवस्था चाक चौबंद की गई है सुतंतरदा दिवस के मौके पर हर वर्ष लाल किले पर भजा रोहन के लिए विशेश मंच तयार किया जाता है लाल किले की इस मंच से प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी देश को लगातार ग्यारवी मरतबा संबोधित करेंगे और राश्ट्य धवज फेहराएंगे सुतंतरता दिवस के तैयारियों के चलते लाल किले को सजाया समवारा जा रहा है हर वर्ष देश के भिन भिनने हिस्सों से लोग लाल किले पर कारेकरम में पहुंचते हैं सुरक्षा विवस्ता का भी फुक्ता इंतजामात किया गया है और सुरक्षा के मद्दे नजर दिल्ली में पैरा ग्लाइडर्स, पैरा मोटर्स, हैंड ग्लाइडर्स, माइक्रो लाइट, एर क्राफ, हॉट एर बैलून, पैरा जंपिंग और ड्रोन पर भी प्रतिबंद लगाया गया है पतंजली भ्रामक विज्यापन मामले में बाबा रामदेव को सर्वोच्च नयाले से बड़ी राहत मिरी है बाबा रामदेव को जिसकी वज़त से नयाले से फटकार पड़ी थी उस केस की फाइल अब बंद हो चुकी है बता दें पतंजली भ्रामक विज्ञापन मामले में सुप्रीम कोट ने योगुरू राम देव बालक्रिषन और पतंजली आयववेद लिमिटिट के खिलाफ अवमानना की कारवाई बंद कर दी है भामक विज्यापनों के मामले में सुप्रीम कोट ने उनकी माफी को स्विकार कर लिया है इसे पहले 14 मई को सुप्रीम कोट ने अवमानना नोटिस पर अपना आदेश दुरक्षित रखा था सुप्रीम कोट इंडियन मेडिकल असोसियेशन द्वारा दायत की गई एक याचिका पर सुनवाई कर रहा था के अस्पतालों में रेजिरेंट डॉक्टर्स ने काम बंद रखा हुआ है और डॉक्टरों द्वारा लगतार प्रदर्शन किये जा रहे हैं रामकाज को प्रभावित नहीं करेंगे इसमें ये भी कहा गया है कि ऐसा न करने पर डॉक्टरों के खिलाफ अनुशासन हीनता की कारवाई की जाएगी अडानी मुद्धे पर अब सियासत गर्माने लगी है कॉंग्रेस केंद्र सरकार को पूरी तरह से घेरने के मूड में नजर आ रही है कॉंग्रेस ने इस मुद्धे को अब संसत से लेकर सड़क तक ले जाने का एलान किया है बता दें हिंडनबर्ग ने सेभी प्रमुक माधवी पूरी बुच को लेकर एक रिपोर्ट जारी की थी इस रिपोर्ट के बाद केंद्र की भाजपा सरकार विपक्षी दलों के निशाने पर आ गई है कॉंग्रेस के वरिष्ट नेता केसी वेनुगुपाल ने मंगलवार को एक प्रेस कॉंफरेंस की वेनुगुपाल ने एलान करते हुए कहा कि कॉंग्रेस पार्टी देश भर में 22 अगस्त को प्रदशन करेगी कॉंग्रेस ने मामले को लेकर सेवी प्रमुक का स्तीफा, मागा और जेपीसी की जाचकी भी माग उठाई है पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत सिंग्मान ने मंगलवार को चंडीगड के मिनुसिपल भवन में आयोजित कारकरम के दौरान दस्ती भागो में नवनियुक्त हुए 417 युवाओं को अपॉइंटमेंट लेटर सौंपे बताते चले ये युवा उत्पाद शुल्क, युवा राजस्व, वित, शिक्षा, स्थानी निकाय, क्रीशी और स्वास्थ निभाग में पिभिन पदों पर नियुक्त हुए हैं उन्होंने कहा कि अगर किसी को भी डिग्री के मताबिक अपने देश और प्रदेश में ही नौकरी मिले तो कोई विदेश क्यों जाना चाहेगा उन्होंने कहा कि नौकरी एक सपना ही बनकर रह गया था लेकिन आज ऐसी क्रांसी आई है इसमें आम लोगों ने अपनी भागिदारी सुनिश्चित की है इस दोरान मुख्यमंत्री मान कॉंग्रेस और शिरोमनी अकाली दल पर भी हमलावर हुए कि उन्हों वह कि अपना गें इसे सब्स्कार यह से सफ़रिए न्यदी कैंदे जी कैपिटर मिंदेश जी पेट लांच हो रही है अरच निटीच लांच रहे हैं ध्यून्हाज ओने लांच ले दे हैं फाशन दे हूँ को मैंनु पता सामना ता मेरना नी पंगा ता मेरना नी पहना है मूरों सुन ले ने में पहली आ चार लेना ची मैं गला इधा गया गा उन्हें कहना सी के मेरे पिता जी ने पट्याले दी विकास ते एक सो चताली क्रोड रपी ये खर्चे हैं उन्हें की कहा मेरे फादर ने पट्याले दे विकास ते 144 क्रोड रपी ये खर्चे हैं मैंनू पता लागे नूँ सो होता कहना होंता है नूँ चताली नहीं कहना हो कि मैं अबसार गया वास आता है कि करीगा यह 144 क्रोड राड़े नहीं की मेद कर लोगा न कोई नौकरिया नहीं कर दिया है हुनके में दे जाने हैं नौकरिया ओही खजानना है ओही सेक्ट्रियेट है ओही अफसर ने हुनके में वह जंद है आज चतो डेले चारसो स्तारा पाके चताली हजार छेसो शेयाट जनके दो चोगे तैन शीके चताली हजार शेशो शेयाट अपने उकरिया जोगिया जमला के हिमाचल प्रदेश के जिला शिमला के अंतरगत आने वाले संजौली में निर्माना धीन टनल के मोहाने पर लैंड स्लाइड होने सी ये टनल देखते ही देखते ताश के पत्तों की तरह डह गई आपको बता दें ये भूसकलन संजौली के चलाउंटी में बन रही टनल के एंट्री गेट पर हुआ है इस दोरान मौके पर यहां अफरा तफरी मच गई और काम कर रहे मजदूरों ने भाग कर अपनी जान बचाई और कोई जानी नुकसान होने की खबर नहीं है जानकारी क परवानों से शिमला तक फोर ले निर्मान का काम चल रहा है जिगतना मंगलवार सुभा पेश आई है जिसका वीडियो भी सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है आए आपको दिखाते हैं किस तरह धै गई निर्माना धिन टनल लाइकन दबाना भूलेगे